दांत खाज खुजली एक ऐसी बीमारी है जो बहुत ही परेशान करती है। अगर समय पर इसका इलाज ना किया जाए तो यह धीरे धीरे पूरे शरीर में फैलने लगता है। गर्मियों या मानसून के मौसम में इसका प्रकोप कुछ ज़्यादा ही हो जाता है। दांत खाज एक प्रकार का Fungal संक्रमण है जो किसी भी व्यक्ति के सिर, पैर, गर्दन या शरीर के अन्य अंदरूनी अंगों में कहीं भी हो सकता है। दांत खाज के दौरान अत्यधिक खुजली पैदा होती है। खुजली एक ऐसा चर्म रोग है जो आनंद देता है खुजाने में। जब तक त्वचा जलने ना लगे तब तक खुजलाहट शांत नहीं होती है। अगर आप भी दांत खाज खुजली से हमेशा परेशान रहते हैं, दवा इस्तेमाल करते हैं, ठीक होता है फिर होने लगता है, शरीर में हमेशा खुजली होने लगती है, तो आज हम आपको इस वीडियो में एक पाउडर बताएंगे जिसका इस्तेमाल आप कर दांत का खुजली को जड़ से समाप्त कर सकते हैं। खासकर खुजली, अगर पूरे शरीर में खुजली हो रही, नहीं शांत हो रही, तो उसे इसका इस्तेमाल कर आप पूरे शरीर की खुजली समाप्त कर सकते हैं। एक बार इस्तेमाल करेंगे खुजली समाप्त हो जाएगी। कभी भी ऐसी प्रॉब्लम हो तो इसका इस्तेमाल कर अपने शरीर की खुजली तुरंत शांत कर देंगे। तो काफ़ी बेस्ट ये पाउडर काम करता है दोस्तों, उसी के बारे में आज जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन दिया गया है, उस पर क्लिक कर चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आज हम जानेंगे सैलिसिलिक एसिड पाउडर के बारे में, जो त्वचा की लगभग हर समस्या में फ़ायदेमंद माना जाता है। बाज़ार में मौजूद बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में आजकल सैलिसिलिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। सैलिसिलिक एसिड एक प्रकार का बीटा हाइड्रोक्सिक एसिड है जो त्वचा की सामान्य समस्याओं जैसे दांत खाज, खुजली, कील मुहासे, दाग धब्बे और त्वचा की खराब हो चुकी प्राकृतिक रंगत को वापस लाने में फ़ायदेमंद माना जाता है। इस एसिड की एक खास बात यह है कि ये ऑयल सोल्यूबल होता है, इसलिए त्वचा की गहराई तक समाता है, जिससे त्वचा की गहराई में जाकर ये काम करता है, जिससे आपके स्किन की कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे दांत खाज खुजली हो, स्किन में खुजली हो रहा हो, कील हो, मुहासे हो, सभी को वेस्ट करता है। एक प्रकार से आपकी त्वचा के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद पाउडर है जो आपको त्वचा के लिए वेस्ट रहेगा। आइए आज हम सैलिसिलिक एसिड के कुछ मुख्य फ़ायदे के बारे में जानते हैं। ये त्वचा की डेड सेल्स को निकाल देता है। सैलिसिलिक एसिड में एक्सफोलिएशन के गुण होते हैं। इसका अर्थ यह है कि इसके प्रयोग से त्वचा पर पहले से मौजूद डैमेज हो चुके सेल्स निकल जाते हैं और नए सेल्स को विकसित करने में मदद करता है। आमतौर पर हमारी प्राकृतिक रंगत इसलिए खराब हो जाती है क्योंकि त्वचा के ऊपर मौजूद सेल्स प्रदूषण और धूप के कारण डैमेज हो चुकी होती हैं। ऐसे में अगर आप सैलिसिलिक एसिड का प्रयोग करते हैं तो आपको आपकी प्राकृतिक रंगत वापस लाने में काफ़ी सहायता मिलती है। मुहासे, दाग धब्बे और खुजली में भी काफ़ी बेस्ट काम करता है। आमतौर पर त्वचा पर मुहासे, दाग धब्बे, खुजली के कारण ज़्यादा मात्रा में तेलीयपन और बैक्टीरिया होते हैं। यह तेल आपकी त्वचा को स्वयं प्राकृतिक रूप से रिलीज करती है ताकि आपको त्वचा हाइड्रेट रखती है। मगर कुछ लोगों में ये तेल ज़्यादा रिलीज होती है, ऐसे लोगों की त्वचा को ऑयली स्किन कहा जाता है। सैलिसिलिक एसिड में चूंकि ऑयल सोल्यूबल होता है इसलिए त्वचा पर तेल के प्रभाव को कम करता है, इसलिए आपकी त्वचा पर दाग धब्बे, मुहासे ठीक करने में काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। खुजली में भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। अगर पूरे शरीर में आकर आपकी खुजली हो रही है तो इसको आप नारियल तेल के साथ करके मिक्स करके पूरे शरीर में लगाएं, देखिए आपके शरीर की खुजली तुरंत समाप्त हो जाएगी। काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर भी प्रिस्क्राइब करते हैं कि अगर एक जगह से दाग धब्बे नहीं हट रहे हैं, बार बार एक ही जगह खुजली हो रही है, तो लगातार आप उसका इस यानी सैलिसिलिक एसिड और नारियल का तेल एक साथ मिलाकर लगातार एक दो महीने तक उस जगह लगाते रहिए। दाग धब्बे तो खुजली तो शांत हो गई, साथ में वहाँ के जो दाग रहते हैं, धब्बे जो खुजली के बाद बने रहते हैं, वो भी धीरे धीरे समाप्त हो जाते हैं। तो ये काफ़ी बेस्ट काम करता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ खुजली ही शांत करता है, उस जगह के दाग धब्बों को भी धीरे धीरे हटा देता है, जो चिन्ह रहता है उसे भी हटा देता है, तो काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है।
इस पाउडर को आप कभी भी लगा सकते हैं। इसके साइड इफेक्ट काफ़ी, अगर इससे एलर्जी होगा तभी आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलता है, ऐसे नॉर्मल साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं। फिर भी एक बार डॉक्टर सलाह लेकर ही इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि पाउडर है, कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐसे होते हैं, कुछ बॉडी ऐसे होती है जो इनसे रिएक्शन कर जाती है, तो फिर एक बार डॉक्टर सलाह लेकर इस्तेमाल करें तो काफ़ी बेस्ट रहेगा। नॉर्मल इसका आप नारियल तेल और पाउडर इसको मिलाकर जहाँ जिस तरह जगह आपकी बार बार खुजली हो रही है, शरीर में कहीं भी खुजली हो रही है, उस जगह लगातार लगाते रहे, एक दो महीने में पूरी तरह समाप्त हो जाएगा। पहले दिन आपकी खुजली शांत हो जाएगी, लेकिन अगर उस जगह के दाग धब्बे को अगर आपको हटाना है तो लगातार एक महीने तक उस जगह इस्तेमाल करते रहे, धीरे धीरे दाग धब्बे भी आपके हट जाएंगे और काफ़ी बेस्ट काम भी करता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर।